लोगसबा चुनाव 2019 सबंतीम पड़ाव पर आ चुका है रविवार को देश के 69 लोगसबा सीटों पर मतदान संपन हुआ और में छटे चरण के मतदान के साथ ही अब तक 484 सीटों पर मतदान पूरा हो चुका है अब आखरी चरण में 69 सीटों पर 19 मई को वोट डाले जाएंगे इस चरण के मदाताओं को अपनी पार्टी के तरफ लुभाने के लिए सभी पार्टियों ने दिन रात एक कर दिये पियम मोदी अब MP पंजाब और हिमाचल प्रदेश में एक एक जनसभा करेंगे और है पियम के सबसे पहले MP के रतलाम में विशाल जनसभा होनी है इसके बाद हिमाचल प्रदेश के सौलन में और पंजाब के बठिंडा में भी पियम मोदी विशाल जनसभा को संबोधित करते नज़र आएंगे लोगसबा चुनाओ 2020 का दंगल अब अब अन्तिम पड़ा उपरा चुका है तो कि 6 चरणों के मतदान संपन हो चुके हैं और 7 चरण में मतदान होने हैं और इसी के लिए सभी पार्टियों ने वोटरों को लुभाने के लिए कमर कसली है और इसी के तहट पियम मोदी प्रचार प्रसार में जुटे हैं पंजाब के भटिंडा में पियम मोदी एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे 7 चरण के चुनाओ प्रचार में अब पियम मोदी जुट चुके हैं पियमोदी आज तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे सबसे पहले MP के रतलाम में पियमोदी की जनसभा होनी है और उसके बाद हिमाचल प्रदेश के सोलन में पियम एक चुनावी सभा को संबोधित करते नजर आएंगे साथमें चर्ण के चुनाव प्रचार के बाद 23 माई को नतीजे आने है और अब चुनाव अंतिम पड़ा उपर है पियमोदी सबसे पहले MP में आज चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे सभी पार्टियों ने अपने अपने वोटरों को लुभाने के लिए अपने स्तर पर जोर शोर से प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया है और इसी के तहत पियमोदी साथवी चर्ण के चुनाव प्रचार में जुट चुके हैं पियमोदी आज तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे सबसे पहले MP के रतलाब में पियमोदी के एक विशाल जनसभा होनी है उसके बाद हिमाचिर प्रदेश के सौलन में पियम एक चुनावी सभा को संबोधित करते नज़र आएंगे साथ में चनके चुनाव प्रचार में जुट चुके हैं पियम नरेंदर मोदी और इसी के तहत आज एक नहीं दो नहीं बलकि तीन चुनावी सभाओं को संबोधित करेंगे सभी पार्टियों ने अपने अपने स्तर पर प्रचार करना शुरू कर दिया है चुके चुनाव अब अन्तिम पड़ा उपर है और पियम ओदियाद सबसे पहले मदिप्रदेश के रतलाब में एक विशाल जनसबा को संबोधित करते वे एमपी की सियासत को साधने का काम करेंगे उसके बाद पंजाब के बठिंडा में भी एक विशाल जनसबा को संबोधित करते नज़र आएंगे पियम मोदी जनसबा को संबोधित करते समय अपने एक अलग अंदाल्स के लिए जाने जाते और इसी के तहत आज तीन अलग अलग राज्यों में विशाल जनसबा को संबोधित करेंगे साथवे चन के चुनाव प्रिचार में सभी पार्टियां अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते और इसी के तहत पीम नरेंदर मोदी आज तीन राज्यों में विशाल जनसबाओं को संबोधित करेंगे करेंगे